Hello guys, welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh. So guys, आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और यूजफुल होने वाली है। फाइनली आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप जो है incoming call screen पे अपना photo kaise लगाएंगे। दोस्तों कोई भी फ़ोन हो, जब भी आपका फ़ोन आएगा, कोई भी incoming call आएगी तो आपका photo आपके स्क्रीन पर दिखाई देगा। आप बिल्कुल आईफोन के जैसा अपना इंटरफेस लगा सकते हैं incoming call screen का। सारा कुछ आप लोगों को लाइव प्रूफ दिखाऊंगा। सबसे पहले प्ले स्टोर ओपन करना है, यहाँ पर आपको सर्च करना है I call screen. I call screen search करने के बाद यही एप्लीकेशन आपको मिल जाएगा। सबसे ऊपर 10 मिलियन से ज़्यादा लोग इसको डाउनलोड कर चुके हैं। इसके द्वारा आप बिल्कुल आईफोन के जैसा incoming call screen को सेट कर सकते हैं और उसके साथ ही अपना photo भी सेट कर सकते हैं। आप इसको जब ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद यहाँ पे स्टार्ट फ्री ट्रायल का ऑप्शन मिलता है। आप लोगों को स्टार्ट फ्री ट्रायल पर नहीं क्लिक करना है, जस्ट इसके नीचे आप लोगों को मिलता है ट्राई लिमिटेड वर्जन। तो हमें जो है ट्राई लिमिटेड वर्जन पर दोस्तों क्लिक करना है। जिससे आप लोग ट्राई लिमिटेड वर्जन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा, आप लोगों को स्लाइड करके लास्ट वाले पेज पे आ जाना है। अब यहाँ पे लेट्स डू इट का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करेंगे और सेट डिफ़ॉल्ट का ऑप्शन मिलेगा। सेट डिफ़ॉल्ट पर आप लोगों को क्लिक कर देना है और यहाँ पे फ़ोन पर क्लिक रहेगा या जो है तो इसको आप लोगों को I call screen पर क्लिक करके सेट एज डिफ़ॉल्ट पर क्लिक कर देना है। ये इतना आप लोगों को ज़रूर करना ध्यान रहे। इसके बाद जब आप सेट एज डिफ़ॉल्ट पर क्लिक कर देंगे, यहाँ पे आप लोगों को राइट साइड सबसे नीचे यहाँ पे देख सकते हैं राइट का सिंबल मिलता है, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जस्ट आप लोगों को राइट साइड नीचे की तरफ सेटिंग का आइकॉन देखने को मिलता है। यहाँ पे कॉर्नर में इस सेटिंग के आइकॉन पे आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक कर देते हैं आप लोगों को कुछ ऐसा इंटरफेस फाइनली देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा चेंज वॉलपेपर का। ये वॉलपेपर जो है incoming call screen का वॉलपेपर है, आपके होम स्क्रीन का वॉलपेपर नहीं है दोस्तों। ओके, आपको टेंशन नहीं लेना है। इस पर क्लिक करना है, ग्रांट परमिशन पर क्लिक करना है, अलाउ पर क्लिक करना है और जैसे इसको आप लोग परमिशन दे देंगे फिर से आप लोग चेंज वॉलपेपर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे अभी यहाँ पे बहुत से वॉलपेपर आप लोगों को देखने को मिल जाते हैं। तो हमें incoming call screen पे वॉलपेपर नहीं लगाना है, हमें अपना photo लगाना है। तो उसके लिए हम यहाँ पे सबसे ऊपर आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं चूज फ्रॉम गैलरी का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो हमें गैलरी से अपना photo लगाना है। चूज फ्रॉम गैलरी पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग देखेंगे, यहाँ पे देख सकते हैं सारे फोटो दिखाई देते हैं। आप लोग लेफ्ट साइड ऊपर की तरफ कॉर्नर में यहाँ थ्री लाइन ऊपर देख रहे हैं, इस पर क्लिक करके आप अपने गैलरी में आ सकते हैं, एल्बम में आ सकते हैं और उस पर क्लिक करके आप जो अपना photo चूज करना चाहते हैं उस एल्बम पर क्लिक करिए, प्रोफाइल पर क्लिक करिए और यहाँ पे आप लोग जो भी photo लगाना चाहते हैं दोस्तों उस पर क्लिक कर दीजिए। जब आप लोग उस पर क्लिक कर देंगे, यहाँ पे अगर कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई दे तो इसको कट कर दीजिएगा। स्टार्ट लाइक ए प्रो, इसको कट कर दीजिए। आप देख सकते हैं कट कर देते हैं और जैसे ही आप लोग इसको कट करेंगे तुरंत आप लोग देखेंगे photo क्रॉप करने का ऑप्शन मिलेगा और एड्स दिखाएगा, तो इसको हम लोग क्लोज कर देंगे। अब यहाँ आप देख सकते हैं photo क्रॉप हमें करना है तो कर सकते हैं, वरना आप लोगों को राइट साइड ऊपर की तरफ राइट का सिंबल है, इस पर क्लिक कर देना है। जिससे आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अभी ये डेमो दिखा रहा है। जब कॉल आएगी कुछ इस तरीके से, जिस तरीके से आईफोन में दिखाता है स्लाइड टू आंसर, यहाँ पे देख सकते हैं स्लाइड करके रिसीव कर सकते हैं, नीचे डिसलाइन पर क्लिक करके कॉल को कट कर सकते हैं।
सेट करना चाहते हैं सक्सेसफुली तो आप तो राइट साइड ऊपर की तरफ राइट के सिंबल पर क्लिक कर दीजिए। अब incoming call screen पर आपका photo फाइनली सेट हो जाता है। अब आपको कुछ भी नहीं करना है, कोई भी कॉल आएगी आपका photo दिखाई देगा incoming call screen पर। वीडियो पसंद आया तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब दोस्तों जरूर करें।